नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे बिहार राज्य सूचना आयोग में किस तरह सूचना आयोग के कुछ कर्मियों की मनमानी के कारण, कुछ पदाधिकारियों की मनमानी के कारण आवेदक को किस किस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ता है और किस तरह सूचना आयोग आवेदन को खारिज करने का प्रयास किया करते हैं। आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे। जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लेंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और वो अपने आवेदन देने समय अपनी सावधानी रखेंगे, जिससे उनका आवेदन खारिज होने से बचा जा सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। यह सूचना आयोग का एक अलग ही नियम कानून बन गया है, जिसमें ये लोग अन्य त्रुटि में प्रपत्र क में अंकित आवेदन संलग्न नहीं है का बहाना बनाकर इस आवेदन को वापस कर देते हैं। हालांकि इसे सुधार कर पुनः तीस दिनों का समय दिया जाता है दायर करने के लिए, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ यह जो वापस किया गया है प्रपत्र क में अंकित आवेदन संलग्न नहीं है का बहाना बनाया गया है, जबकि यह प्रपत्र क में आवेदन संलग्न कर दिखाया जा दिया गया था, जिसकी कॉपी पूरे ये अभिलेख आज ही मुझे मिली है। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यह मेरा आवेदन था जिसे मैंने आयोग में खुद जाकर जमा करवाया था। आप लोग ध्यान रखेंगे। इस पर अपीलवाद भी हो गया है, उसमें सुनवाई भी हुई, जिसके आलोक में पदाधिकारी द्वारा कार्रवाई नहीं की गई, इसलिए मैंने पुनः शिकायतवाद किया था। आप लोग ध्यान रखेंगे। मैंने अंत में अंडरलाइन कर दिया है कि पीआईओ द्वारा पत्रांक इतना दिनांक इतना से प्राप्त की गई संकलित सूचना कुल चौदह पेज में यह मैंने अभिलेख जमा किया था, जिसमें कुल चौदह पेज है और इसमें जो लिखा गया है कि प्रपत्र क में अंकित आवेदन संलग्न नहीं है, यह आवेदन भी संलग्न है। आप लोग पूरे अभिलेख को देखेंगे। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ किस किस तरह गड़बड़ी कर आयोग के कुछ कर्मियों के द्वारा यह आवेदन वापस किया जा रहा है। यह प्रपत्र क है, आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ लिखा हुआ है जनता दरबार संख्या इतना से जिलाधिकारी महोदय से मिलकर दिनांक चौदह बारह अठारह को एक आवेदन दिया गया था। इसी संबंध में मैंने सूचना की मांग की थी। इसमें अपीलवाद में एडीएम मधेपुरा को फाइन भी हो गया है, लेकिन मुझे सूचना भी प्रदान नहीं करवाई गई थी, इसलिए मैंने पुनः इसमें अपीलवाद दायर किया था। आयोग का आदेश भी है, आप लोग देखें। और जो आदेश था, वांछित सूचना प्राप्त नहीं होने के कारण उन पर पच्चीस हज़ार का अर्थदंड अध्यारोपित किया गया था, लेकिन मुझे सूचना ससमय नहीं दिलवाई गई थी। यह देखें, यह जो है विलंब के आरोप में स्थापित पाते हुए सूचना अधिकार अधिनियम की धारा एक के अंतर्गत पच्चीस हज़ार रुपये का अर्थदंड अध्यारोपित किया जाता है। यह आदेश हुआ था, लेकिन चूंकि मुझे सूचना नहीं दी गई थी, इसलिए मैंने पुनः वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ शिकायतवाद दायर किया था। अब आप लोग देखें, मैंने जो आवेदन दिया था, आप लोग डेट ध्यान रखेंगे। यह मेरा एक पेज का आवेदन है, इधर दूसरा पेज है, यह तीसरा पेज है, और डेट आप लोग ध्यान रखेंगे कि इसमें डेट भी संलग्न करके दिया गया था। देखिए, यह डेट है चौदह बारह अठारह। यही आवेदन ये कह रहे हैं कि अभिलेख में संलग्न नहीं है। आप लोग देखें, प्रपत्र में अंकित आवेदन संलग्न नहीं है, जबकि कुल चौदह पेज का मेरा पूरा अभिलेख इसको बनाकर मैंने सूचना आयोग में जमा करवाया था। इसलिए आप लोग जो भी शिकायत करें या अपील करें, जिससे संबंधित सूचना की मांग की गई है, जिस आवेदन के आलोक में, उसका आवेदन अवश्य दें, नहीं तो आपका आवेदन वापस कर खारिज किया जा सकता है। जय हिंद।